देख कि आध भर घडू आध खड़ू किन्का दिक का विरोदक पुरूर से ही चल रहा है वद दिलावर जी ने जो आधिवासी समाज खिलाब जो बयां दिया था उस पर माफीं नहीं मांग रहे हैं और जब तक माफीं नहीं मांगें के अमारा वियो जारी रहे आज सदन के अंदर महिला अपरादों से जुड़ा हुआ बहुती महत्वपूर्ण प्रसंद हमारी मान्य सदस्या इंद्रा मिना जी के दुवारा लगाया गया था और क्युस्टन की इतनी कंभीरता होने के बावजूद भी मान्य मंत्री मोदे और सरकार जवाब देने से बस्ते रहें सीधा सिम्पल कुष्चन था कि डिम्पल मीना के मामले में सीबियाई जांच कराएंगे या नहीं कराएंगे और लगातार जो अपराद बढ़ा है उस पे आप लोग क्या एक्शन ले रहे हैं मुझे कहना पड़ा सदन के अंदर कि जो नहीं सहेगा राजस्तान का दावा करने वाली और महिलाओं की सुरक्षा की बात करने वाली सरकार आज हालत यह है कि भरतपुर जा खुद मुखमंत्री जी आते हैं वो पूरे रास्तान में सेगेंड नमबर पे है अपराद के ग्रह मंत्री खुद वहीं से हैं यह हालत है मान ये मंत्री जी जवाब नहीं दे पाए और जितने भी उन्होंने सरकार की तरफ से डारेक्षन लगाय हुए थे वो सारी डारेक्षन या तो हमारी गॉवर्मेंट में पिछली गैलोद सरकार में थी या उससे पहले वसंद्रा जी के समय में वो डारेक्शन जारी की हुई थी तो आप लोग साथ मेहने से क्या कर रहे हैं आप तो बहुत बड़ी-बड़ी बाते कर रहे थे साथ मेहने में आपने एक भी डारेक्शन जो दी हो वो विधान सबा के अंदर उपलब नहीं थी मैं आगडों की बात करना चाहूं तो पिछले 6 महिने के अंदर ही अपरादों के अंदर जो बे अतासा विर्दी हुई है अप्रेल 2024 में महिला अत्याचार के 2861 मुकदमे दर्ज हुएं अप्रेल अप्रेल के अंदर और जो मई के अंदर अगले मेहने बढ़के 4088 हो गए यह हालत इनकी है कि और यह बढ़ोतरी लगबग 43 परसेंट है इसी परकार से कि साथ मेहने में अगर साड़े आठ हजार से अधिक महिला उत्पिडन के मामले बढ़े हैं लगातार हर महीने तो सरकार इसका क्या जवाब देना चाहेगी यह बात मैं कहना चाहूँगा मैं यह भी कहना चाहूँगा कि 20,767 जो मुकदमे 6 मेने में इनके दर्ज हुए हैं यह लोग आज यह जवाब नहीं दे पाए इन मुकदमों के अंदर कितने इन्होंने चालान पेस कर दिये कितनी तलक दलित एक्रोसिटीज के अंदर हुई हैं और जो दलित महिलाएं थी उनमें कितने परिवारों को इन लोगों ने रहाद दी कि मंत्री जी जवाब नहीं दे पाए यह हालत इनकी है अध्यक जिनको बचाते हैं सरकार के मंत्रियों के पास जवाब नहीं है इसी परकार से में एक दूसरा जो बहुती गंभीर मामला है जो हमारे जंजाती छेत्रियों मंत्री हैं उनके इलाके से जुड़ा हुआ मामला है जहां छोटे बच्चों की खरीद फरोग तो रही है कोग में बच्चों की खरीद फरोग तो रही है उस क्युष्चन से भी सरकार बस्ती नजर आई जब से मामला ध्यान में आया है उसके बाद सरकार की तरफ से कोई बड़ा एक्षन इसके अंदर नहीं लिया गया मानव अधिकार आयोग ने ही इसके अंदर प्रसंग्यान लिया है और उसके बाद उन्होंने कारवाई करने के निर्देश दिये हैं अब तक मुख मंत्री जी का घ्रे मंत्री जी का कोई बयान कोई दोरा कोई मतलब भी नहीं है ये लोग राजस्तान के आम आवाम की जो परेशानिया हैं जो दुख है जो पीड़ा है जो संकट जहल रहे हैं उस पे बोलना नहीं चाहते हैं मुझे बड़ा अचंबा हुआ कि आज बीका नेर से आने वाले माने सदस्त ने बीका नेर के अंदर बिजली नहीं आने का मुद्दा उठाया उन्होंने आरोग तो हमारे समय में हमारी सरकार पे लगाए कि इनकी सरकार के समय के जो लगे हुए अधिकारी हैं उनकी वज़े से लाइट नहीं आरी लेकिन जब उनने बात कही उसके बाद सदन के एक-एक विधायक ने इसे अपनी छेतर की भी समस्या बताई खुद अध्यक जी ने अजमेर में लाइट की हाला खराब होने की बात कही तो क्या पूरे राजस्तान में हमारे रिष्टेदार लगे हुए हैं जो बिजली नहीं दे रहे हैं ये बात मैं लोगों से पूछना चाहता हूं और मैं कहना चाहता हूं बिजली के सारे आगड़े ओनलाइन रहते हैं किस GSS पे कितनी बिजली गई है